Hello hi everyone, welcome back to my channel again. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल psycho_sutra पर। आज हम पढ़ने जा रहे हैं साइकोसोमैटिक मेडिसिन। हमारा हेल्थ साइकोलॉजी का प्लेलिस्ट चल रही है, उसकी सीरीज़ चल रही है। सबसे पहले हमने अभी तक क्या पढ़ा था? बायोमेडिकल मॉडल। उसमें क्या था, सिर्फ बायोलॉजिकल फैक्टर्स पे ध्यान दे रहे थे, साइकोलॉजिकल, सोशल, एनवायरमेंटल फैक्टर्स पे वो लोग ध्यान दे ही नहीं रहे थे। उसके बाद उसके आज हम क्या पढ़ने वाले, साइकोसोमैटिक जो मेडिसिन है उसके बारे में पढ़ेंगे, वो है क्या, राइट, और उसका राइज कैसे हुआ, डिक्लाइन कैसे हुआ, और फिर वो चीज़ ख़त्म कैसे हुई, और उसके बाद बिहेवियरल मेडिसिन कैसे आया। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आएगा और बहुत कुछ नया जानने को मिलेगा। जिन्होंने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ कर दो, बहुत मेहनत लगती है एजुकेशनल videos बनाने में, आप तक अच्छा कंटेंट, अच्छी एजुकेशन पहुंचाने में। देखिए, ये एक ऐसा फील्ड है साइकोसोमैटिक मेडिसिन्स का जो रिलेशनशिप हम कह सकते हैं या कनेक्शन बताता है दो चीज़ों में, psychological factors and physical health. ये ये बताता है कि अगर हमको मानसिक तनाव है, माइंड और बॉडी कनेक्टेड है, ये बताता है। अगर हमको मानसिक तनाव है, साइकोलॉजिकल कोई कंडीशन इशू है, उससे हमारी फिजिकल हेल्थ ख़राब हो सकती है और उसको ठीक करने की मेडिसिन टेक्निक्स, इन्हीं को क्या, कौन सा फील्ड कहा गया है, psychosomatic medicine. Father of psychomatic, ठीक है, फादर ऑफ साइकोसोमैटिक, ठीक है, साइको मतलब साइकोलॉजी, माइंड से हम इसको रेफर कर सकते हैं, और सोमैटिक, सोमा, सोमा मतलब क्या होता है, सेल बॉडी, बॉडी, सोमा मतलब बॉडी होती है। सो साइकोसोमैटिक मतलब psychological and body, psychological factor and physical health को कंबाइन किया गया है इस फील्ड में और ये बताया गया है। अब इसका, इसके फादर कौन है, फ्रांस गैब्रियल अलेक्जेंडर। हम यहाँ पे फ्रांस कह सकते हैं, आगे आगे हम उसको रेफर करेंगे, अलेक्जेंडर जी से रेफर करेंगे, राइट। तो 1950 में इन्होंने क्या कहा, पहली बार तो इन्होंने टर्म यूज़ किया, ठीक है, साइकोसोमैटिक बताया, साइकोसोमैटिक क्या होता है, और ना इसके कुछ सेवन स्पेसिफिक डिजीज़ भी बता दिए, जैसे पेप्टिक अल्सर जो छाले होते हैं ना, पेप्टिक अल्सर के बारे में बताया, एजमा के बारे में बताया, ब्रोंकाइल, ठीक है, कोलाइटिस के बारे में बताया, हाइपरटेंशन के बारे में बताया, अर्थराइटिस, थोड़ा कुछ स्किन डिजीजेस के बारे में बताया, फिर थायराइड डिजीज़ के बारे में भी बताया। तो ये कुछ इनको कहा जाता है द होली सेवन। इन सेवन स्पेसिफिक डिजीज़ को एग्रीगेट करके और कैसे ये इम्पैक्ट कर रहे हैं, साइकोलॉजिकल फैक्टर्स कैसे इनको अफेक्ट कर रहे हैं और ये चीज़ें हो रही हैं, इस टाइम इन्होंने ये वर्ड यूज़ किया था साइकोसोमैटिक। उसके बाद ये पूरा फील्ड बन गया।
अब अगर मैं डिफाइन करूँ कि साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर्स होते क्या हैं, ये तो आप बहुत कॉमन चीज़ें हैं, ये आप खुद पढ़ लेना, स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन और ये सब। मैं आपको एक एक और एग्जांपल देना चाहती हूँ, अगर वो आप ऐड करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा आपकी नॉलेज में। वो है IBS, irritable bowel syndrome का हमने नाम सुना होगा। उसमें क्या होता है कि पेट की कंडीशन कुछ ठीक नहीं होती है, हमें फ्रेश होने के बाद भी वॉशरूम एक तो बार बार जाते हैं, और वॉशरूम से होने के बाद भी, फ्रेश होने के बाद भी हमको ऐसा लगता है कि नहीं यार पेट साफ़ नहीं हुआ, अभी भी कुछ अंदर लग रहा है, या हमेशा आपको कॉन्स्टिपेशन की बीमारी हो सकती है, या डायरिया, इन सब मतलब गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल आपको प्रॉब्लम्स होते रहते हैं। लेकिन ये इसका कॉज कुछ मेडिकली नहीं होता है, बायोलॉजिकल फैक्टर्स में नहीं होता है। इसमें होता है कि अगर आपकी लाइफ में कुछ बहुत ज़्यादा एडवर्स सिचुएशन चल रही है, या कुछ ट्रॉमा हुआ है, या बहुत स्ट्रेस भरी लाइफ चल रही है, उससे आपका पेट ख़राब होता है, सिंपल सीधी भाषा में बताऊँ तो। तो इसमें आपको रिलेशन दिख रहा है, स्ट्रेस, माइंड, साइकोलॉजिकल फैक्टर्स कैसे आपका पेट यानी कि साइकोसोमैटिक साइकोलॉजिकल फैक्टर कैसे इम्पैक्ट कर रहा है आपकी फिजिकल हेल्थ को, right. Stress, anxiety, depression, personality traits में ये काफ़ी देखने को मिलता है। और कुछ ट्रॉमा जो हम, जिसको हम एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं, ठीक है, एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं, वो भी आगे चल के हमें कुछ फिजिकल हेल्थ में प्रॉब्लम दे सकता है। एक और सिंपल सा एग्जांपल अगर मैं लेना चाहूँ तो जो व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा ओवर वर्किंग होता है, जो जो अच्छे से सो भी नहीं पाता, उसका स्लीप साइकिल भी बिगड़ा हुआ है, वो पॉल्यूशन भरी उसमें रहता है और वो बहुत ही तनाव में रहता है। फॉर एग्जांपल किसी कॉरपोरेट जॉब में है और उसका बॉस ओवर वर्किंग कराता रहता है, कराता रहता है, वर्कलोड बहुत है उसमें। अब देख सक-, आप देख सकते हैं कि उसके डार्क सर्कल्स होंगे क्योंकि उसको स्ट्रेस है, उसे फिजिकल हेल्थ इम्पैक्ट पड़ रही है, उसको स्किन डिजीजेज बहुत सारी हो सकती है, उसको एक्ने आ सकता है, उसको बहुत सारे पिंपल्स हो सकते हैं, राइट। अब इसका राइज कैसे हुआ? राइज से पहले थोड़ा थोड़ा हम इसकी हिस्टोरिकल हिस्ट्री के तरफ देखते हैं। एंशिएंट रूट्स कहाँ से निकलता है? देखिए, सबसे पहले हम एंशिएंट सिविलाइजेशन में ये देखने को मिला था, आयुर्वेद में इसका वर्णन है, चाइनीज़ मेडिसिन जो ट्रेडिशनल है इसमें इसका वर्णन है कि कैसे हमारे इमोशंस और थॉट हमारे हेल्थ, फिजिकल हेल्थ के ऊपर हमारे हमको इम्पैक्ट करते हैं। फिर नाइनटीन सेंचुरी में ना न्यूरोलॉजी का बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट हो रहा था, इम्पैक्ट क्या, राइज हो रहा था। अब सबसे फेमस था, फेमस हमारे ना साइकोलॉजी में एक न्यूरो न्यूरोलॉजिस्ट है, आप सबको उनका नाम पता है, वो एक ऑस्ट्रियन न्यूरोलॉजिस्ट है, सिगमंड फ्रॉइड।
जी हाँ, सिगमंड फ्रॉइड एक ऑस्ट्रियन न्यूरोलॉजिस्ट थे जिन्होंने भाई अब मैं तो कह सकती हूँ कि साइकोलॉजी में जलवा ही सिगमंड फ्रॉइड जी का चलता है। एनीवेज, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने बात की थी हिस्टीरिया की, जिसमें उन्होंने बताया था कि माइंड बॉडी का रिलेशनशिप कैसे होता है नाइनटीन सेंचुरी। फिर आगे फिजिशियंस ने और काम किया और साइकोलॉजिस्ट आए, उन्होंने काम किया, उन्होंने इमोशनल इमोशनल जो हमारे स्टेट होते हैं वो कैसे फिजिकल हेल्थ को इन्फ्लुएंस करते हैं इसके बारे में पढ़ा। फिर nineties thirties to nineties fifty की बात हुई, उसमें भी काफ़ी सारे चेंजेस आए। उसमें हमारे जो फ्रेंड्स गैब्रियल अलेक्जेंडर थे, Helen Dubler and Walter Cannon, इन सब का बहुत इम्पैक्ट हुआ। साइकोलॉजिकल स्ट्रेस और फिज़िकल कोई बीमारियाँ कैसे, जैसे अल्सर हो गया, एज़मा हो गया, हाइपरटेंशन हो गया, ठीक है, पेप्टिक अल्सर हो गया, सो ये सब कैसे होती हैं साइकोलॉजिकल हमारे किसी तनाव से, प्रेशर से, स्ट्रेस से, डिप्रेशन है माइंड में, ठीक है, हम कुछ सोच रहे हैं, कुछ नेगेटिव ओवर थिंकिंग हो रही है, वो हमारे फिजिकल बॉडी पे क्या इम्पैक्ट कर रही है, हमको कैसे बीमारी दे रही है, उनके बारे में बात किया। फिर नाइनटीन थर्टी नाइन में और नाइनटीन फोर्टी टू में जर्नल निकलना चालू है, अमेरिकन साइकोसोमैटिक सोसाइटी बनी, तब इसको और अच्छा प्लेटफॉर्म मिला for emerging his this field. फिर पोस्ट वर्ल्ड वॉर टू में भी ये बहुत ही ज़्यादा रिकॉग्निशन देखने को मिला, क्योंकि वहाँ पे इतना वर्ल्ड वॉर में तो आपको पता ही है कितना उसको होने के बाद कितना मानसिक तनाव होता है, how much a person is dealing with a hell of traumas, वो उसकी फिजिकल हेल्थ, उन लोगों की फिजिकल हेल्थ पे कैसे इम्पैक्ट डाल रहा था। इन सब चीज़ों से ही किसका इमरजेंस हो रहा था धीरे धीरे, साइकोसोमैटिक फील्ड का, राइट। सो मैंने आपको जितना भी अभी बोला वही सब इस पे लिखा हुआ है, you can read and understand. Development of discipline के बारे में मैंने अभी बताया, इंटीग्रेशन ऑफ मेडिसिन कैसे हुआ था ये बताया, डिक्लाइन कैसे हुआ, धीरे धीरे ना बिहेवियरल मेडिसिन ने अपनी जगह बनाई और साइकोसोमैटिक अप्रोचेस जो है, जो मेडिसिन है वो धीरे धीरे नीचे की तरफ चला गया। साइंटिफिक एडवांसमेंट हुए और टेक्निक्स आई, साइंटिफिक चीज़ें और बढ़ी, साइकोसोमैटिक का और नीचे चला गया। फिर इंटीग्रेशन या फ्रेगमेंटेशन हुआ, एक फील्ड अलग बन गई, दूसरी फील्ड अलग बन गई, इसको हटा के काफ़ी सारे अप्रोचेस, एक इलेक्ट्रिक अप्रोच अपनाई और इस ये धीरे धीरे चीज़ें पीछे चली गई। कौन क्या पीछे चलता गया, साइकोसोमैटिक मेडिसिन। जो बिहेवियरल मेडिसिन थी उन्होंने ना काफ़ी सारे इंटरवेंशंस एंड प्रिवेंशंस पहले ही निकाल दिए। लाइफ स्टाइल के ऊपर उन्होंने काम किया कि भाई अगर लाइफ स्टाइल ख़राब है तो पक्का तुमको कोई बीमारी होगी, जैसे स्मोकिंग हो गया, ज़्यादा एक्सरसाइज, वेट मैनेजमेंट, ठीक है, ज़्यादा एक्सरसाइज, इन सबको, इन सब के उन्होंने काम किया। मतलब लाइफ स्टाइल डिजीजेज और लाइफ स्टाइल पे उन्होंने ज़्यादा फोकस किया, तब साइकोसोमैटिक जो फील्ड है वो नीचे जाने लगी धीरे धीरे, राइट। एम्पिरिकल वैलिडेशन और लैक ऑफ साइंटिफिक चीज़ें थी किसमें, साइकोसोमैटिक में। इसी का फ़ायदा उठाते हुए जितने भी इसके बाद आगे फील्ड्स निकली हैं वो मोस्टली सबसे ज़्यादा साइंटिफिक है अभी तक और एम्पिरिकली वैलिडेटिंग भी है। काफ़ी नई नई फील्ड आने लगी जिससे साइकोसोमैटिक का जो ब्रांच है वो पीछे चला गया। जैसे न्यूरोसाइकाइट्री आ गई, ये चीज़ पीछे गई, साइकोसोमैटिक और पीछे गई। फिर माइंड एंड बॉडी मेडिसिन एक नया फील्ड आया, साइकोसोमैटिक मेडिसिन और पीछे खिसकती चली गई। उसके बाद सबसे जो आज आज तक का सबसे बढ़िया चल रहा है साइको न्यूरो इम्यूनोलॉजी, और एक इसके बाद भी फील्ड निकली है जिसके बारे में ज़्यादा बात अभी करते ही नहीं है लोग क्योंकि इतना अवेयरनेस नहीं है। उसके बाद भी आई है psycho endo neuro immunology. Yes, it is a very broad term. So जैसे जैसे इन, इन सब का फील्ड बढ़ा, साइकोसोमैटिक मेडिसिन का फील्ड पीछे हटता चला गया। ये अभी भी रेलेवेंट है लेकिन फेमस नहीं है, ठीक है। वो तो हम साइकोलॉजी वाले पढ़ रहे हैं या नर्सिंग वाले या मेडिकल वाले जितने भी हैं वो हम पढ़ रहे हैं, लेकिन आजकल जो मैंने अभी कुछ नाम बोले, साइको न्यूरो इम्यूनोलॉजी, न्यूरो साइकाइट्री बहुत चल रहा है, है ना, माइंड बॉडी मेडिसिन, तो इन सब के बारे में ज़्यादा बात होती है, इनके बारे में बात अब होनी थोड़ी कम हो गई है। अब धीरे धीरे जितने भी मैंने रीजंस बोले, ऑफ कोर्स फॉल होगा, मार्जिनलाइजेशन इन क्लिनिकल प्रैक्टिसेस से की वजह से फॉल। दूसरा फॉल का reason continued influence in health psychology in medicine. Third resurgence in specific areas, मतलब न्यूरोइम्यूनोलॉजी बढ़ेगी, अलग अलग देखिए कितने अच्छे से फील्ड आ रहे हैं। अच्छा, स्टडी ऑफ प्लेसिबो इफेक्ट भी आजकल इतना हो रहा है जिसकी वजह से ये फील्ड थोड़ा सा हट गया है, ठीक है। साइकोकार्डियोलॉजी, सो जब स्पेसिफिकली इतने सारे फील्ड आ जाएंगे तो जो ब्रॉडर जो सबसे पहले वाला था उसको हम भूलेंगे। बट एक बात मैं कहना चाहूँगी कि जितने भी थ्योरीज हम पीछे करते करते नई नई थ्योरीज बना रहे हैं, बन तो वो उसी बेसिस पे रही हैं। तो मैं तो कहूँगी बेस और बेसिक्स अगर क्लियर हो, अगर हो सकता है साइकोसोमैटिक कोई चीज़ नाम लेके आया ही नहीं होता, मतलब अलेक्जेंडर जी आए ही नहीं होते, तो इस फील्ड में इतनी रिसर्च कैसे होता और इतना इम्प्रूवमेंट कैसे होता, राइट। सो मैं कहना चाहूँगी कि बायोमेडिकल मॉडल जो था वो भी इम्पॉर्टेंट था, साइकोसोमैटिक मेडिसिन है वो भी इम्पॉर्टेंट है आज के परिवेश में कहीं ना कहीं। इसके बाद बिहेवियरल आएगा, फिर हो सकता है वो भी रिजेक्ट हो। जैसे हम टेंथ क्लास में नहीं पढ़ते थे, <laughs> हमको एक थ्योरी पढ़ाई गई, उसके बाद फिर बोला गया ये तो गलत है, उसके बाद ये साइंटिस्ट आए, फिर ये भी गलत है, उसके बाद ये साइंटिस्ट आए। So it is like that. अब कुछ फिजियोलॉजिकल मैकेनिज्म्स है साइकोसोमैटिक इलनेस का कि न्यूरो एंडो न्यूरो एंडोक्राइन जो सिस्टम है उसमें क्या क्या होता है, वो स्ट्रेस हार्मोन और कॉर्टिसोल वाली जो मैंने चीज़ बताई थी, आप प्लीज़ बायोमेडिकल वाला जो लेक्चर है वो देख के आइए, आपको ये सब पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जो बाकी बच्चे जिन्होंने बायोमेडिकल मॉडल नहीं देखा या तो जाके देख लो या तो इसको रीड कर लेना, राइट।
डायग्नोस्टिक चैलेंजेस भी आते हैं कि भाई एक टाइम पे अगर बहुत सारी बीमारियाँ हों तो वो कैसे डायग्नोस होंगी, है ना। कुछ ओवरलैपिंग सिम्टम्स हो जाएं, हेडेक हो सकता है इस बीमारी में भी होता हो उस बीमारी में भी होता, तो हमको कैसे पता चलेगा कि कौन सी बीमारी है। Lack of specific biomarkers, stigma associated with mental health. इंसान मानेगा ही नहीं ना कि उनको लगेगा कि हाँ भाई फिजिकल है, फिजिकल हेल्थ हमारी ख़राब है तो कुछ बायोलॉजिकल फैक्टर से होगा, कुछ ऐसा ही होगा। कोई क्यों मानना चाहेगा कि आ, मैं, और वैसे भी एक बहुत गंदा स्टिग्मा है मेंटल हेल्थ को लेकर कि अगर मैं साइकोलॉजिस्ट या साइकेट्रिस्ट के पास जा रहा हूँ इसका मतलब मैं पागल हूँ, तो मैं पागल थोड़ी ना हूँ। But it is not like that, right. Subjective nature of symptoms होते हैं, हर अलग अलग चीज़ें से। जो बूढ़े लोग होते हैं वो बोलते हैं कि ना मेरे पेट में कुछ ऐसा ऐसा हो रहा है, या बच्चे होते हैं ना, मेरे को ना पेट में ऐसा हो रहा है, मुझे पैर में ना ऐसे छन हो रहा है, ऐसे गिलगिल हो रहा है। तो अब ये इतना सब्जेक्टिव चीज़ है सिम्टम्स को पकड़ना, उसके बाद फिर डायग्नोस करना, तो ये बहुत ही ज़्यादा डायग्नोस्टिक चैलेंजेस है, ये अपने आप में ही काफ़ी कॉम्प्लेक्स है। तो ये कुछ चैलेंजेस होते हैं साइकोसोमेटिक में, राइट। अब इसका मैनेजमेंट देखें तो साइकोथेरेपी हम दे सकते हैं, फार्माकोलॉजी का हम सहारा ले सकते हैं, लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। ये तो सब लोग करो, अच्छे से अच्छा खाना खाओ, अच्छे से सो, फैमिली के साथ रहो, नेचर में नेचर में टाइम स्पेंड करो, माइंड बॉडी प्रैक्टिसेस करो। यो, किसी को योगा पसंद है आप योगा करो, या कुछ रिलैक्सेशन टेक्निक कर लो, मेडिटेशन कर लो, माइंडफुल ईटिंग या कुछ भी ऐसा कर लो। माइंडफुल ड्राइविंग भी आजकल लोग नहीं करते हैं माइंडफुली। एक हाथ में फ़ोन होगा, फ़ोन पे बात कर रहे होंगे, गाना चल रहा होगा, कहीं से कुछ खा रहे होंगे, किसी से एक्स से बात कर रहे होंगे और गाड़ी चला रहे होंगे। So it is not good. Mindful eating कीजिए, बिना कुछ देखे खाने का स्वाद लेके बत्तीस बार चबा के खाइए, जैसे पहले बोला जाता था। अगर ड्राइविंग कर रहे हैं तो सिर्फ ड्राइविंग पे ध्यान दीजिए, सड़क पे ध्यान दीजिए, अपनी गाड़ी और दूसरी गाड़ी पे ध्यान दीजिए। फ्यूचर ऑफ psychosomatic medicine क्या है देखिए, Despite the challenges and the decline in psychosomatic approaches, there is a growing recognition of the mind-body connection. मैंने कहा ना बेसिक्स भाई, जड़ को पकड़ के चलेंगे तभी हवा में उड़ पाएंगे, है ना। एक बहुत विशाल पेड़ भी होता है, वो भी अपने जड़ों पे ही खड़ा होता है। The field is experiencing a resurgence with the increasing research and clinical evidence supporting the impact of psychological factors on health. अब इसमें ना कुछ मैं ड्रग्स का अगर नाम लेना चाहूँ, कुछ मेडिसिन का नाम लेना चाहूँ तो ये कुछ फेमस है। Duloxetine, paliperidone, risperidone, hali haloperidol and citalopram, escitalopram, sertraline है, ठीक है। और और बहुत सारी दवाइयों के नाम है, राइट। सो आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया हो। मैंने शॉर्ट रखने की कोशिश की है, ये बहुत बड़ा लंबा डिस्कशन वाला टॉपिक है, बट मैंने शॉर्ट एंड क्रिस्प रखने की कोशिश की है। आई होप आपको पसंद आया हो। अगर आपको इससे नॉलेज मिल रही है और आपके नॉलेज बढ़ रही है, आपको अच्छा लगता है मेरा वीडियो देखना, ये नॉलेज आपको अच्छी लग रही है, प्लीज़ कमेंट करके बताइए। Please support and thanks for watching. स्वस्थ रहिए, सुखी रहिए, मिलते हैं अगले वीडियो में।